हाँ तो नमस्कार दोस्तों। दोस्तों देखिए, आज हम बात करने वाले हैं हमारा जो है क्लास सिक्स अध्याय है हमारा पाँच और विषय है इतिहास, ठीक? यानी छठी कक्षा का इतिहास विषय अध्याय पाँच के बारे में पढ़ेंगे और उसमें हम विशेष रूप से किस पे अध्ययन करेंगे? विशेष रूप से हम अध्ययन करेंगे प्राचीन जो है राज व्यवस्था कैसी थी, प्राचीन हमारे भारत में राजाओं की व्यवस्था कैसी थी, राजनीतिक व्यवस्था कैसी थी, जिसमें विशेष रूप से मगध साम्राज्य, मगध महाजनपद और वज्जी महाजनपद के बारे में पढ़ेंगे, ठीक। महाजनपद क्या थे, जनपद क्या थे, कितने भागों में बांटे थे, इन सभी के बारे में डिटेल में जानकारी मिलेगी इस वीडियो में। और आप चाहे यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप किसी भी स्टेट सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप क्लास सिक्स का ही स्टूडेंट क्यों ना हो, सभी को ध्यान में रखते हुए यह वीडियो तैयार किया जा रहा है। देखिए यहाँ पे एक मोटिवेशनल थॉट्स लिखा गया है, इसे आप पढ़िए। खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा खुद बंदे से पूछे कि बता तेरी रजा क्या है। यानी आपको खुद को इतना मजबूत कर लेना है, इतना स्ट्रांग कर लेना है कि आपको ऊपर वाला भी पूछे कि बता तुझे किस ओर जाना है, हम उसी राह की ओर तुझे ले जाएँगे, ठीक ना। तो मेहनत करना है उस लायक। देखिए यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट इंग्लिश वर्ड दिए गए हैं, तो आइए देखते हैं सबसे पहले इंपॉर्टेंट इंग्लिश वर्ड को। साम्राज्य को इंग्लिश में किंगडम कहा जाता है, राजा को किंग, सेना को आर्मी, युद्ध को वॉर, उसके बाद कर को टैक्स कहा जाता है और सभा को असेंबली, उसके बाद प्रजातंत्र या फिर इसे आप लोकतंत्र भी बोल सकते हैं, को डेमोक्रेटिक, आर्थिक को इकोनॉमिक, ये सारी चीज़ कहे जाते हैं इंग्लिश में, ठीक। अब यहाँ पे हमारी जो है वन मार्क्स यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आप बोल सकते हैं और वन मार्क्स के भी बोल सकते हैं, स्टार्ट होते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन क्या आता है कि भारत में प्रथम आम चुनाव कब हुआ? तो भारत में जब सबसे पहले आम चुनाव हुआ था ना, वह हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन बावन ईस्वी में। उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू हुआ था सितंबर महीना में, शायद मुझे उतना डेट याद नहीं, लेकिन उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू हुआ और चुनाव होते होते एक साल लग गया, बावन पहुंच गया था, ठीक। तो सबसे पहला आम चुनाव उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हुआ था। दूसरा क्वेश्चन क्या है कि प्राचीन काल में क्या है कि प्राचीन काल में कितने प्रकार के यज्ञ हुआ करते थे? तो प्राचीन काल में तीन प्रकार के यज्ञ हुआ करते थे। अभी हम नीचे में बात करेंगे इसके डिटेल में। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, तो हमारा अगला क्वेश्चन बनता है कि समस्त भारत यानी कि पूरे भारत जो है प्राचीन काल में भारत कितने भागों में बटा था? तो प्राचीन काल में भारत जो है पूरे के पूरे छह भागों में, सॉरी सोलह भागों में बटा था, सिक्सटीन, ठीक, सोलह भागों में बटा था, सोलह महाजन पदों में। महाजन पद का एक अर्थ आप मोटा मोटा लगा सकते हैं कि महाजन पद मतलब होता था राज्य, यानी कि प्राचीन काल में सोलह राज्य थे, सोलह महाजन पद थे, ठीक। उसके बाद हमारा चौथा नंबर क्वेश्चन आता है कि महाजन पद कितने प्रकार के होते हैं? तो महाजन पद दो प्रकार के होते हैं, पहला होता है गणतंत्र और दूसरा होता है राजतंत्र। गणतंत्र जो कि स्वतंत्र होता था और राजतंत्र जो कि राजा के द्वारा चलाया जाता था, ठीक।
उसके बाद फाइव नंबर क्वेश्चन क्या है कि सोलह महाजन पदों में सबसे शक्तिशाली महाजन पद कौन सा था? जिस प्रकार सबसे शक्तिशाली देश होता है ना, जैसे अभी अमेरिका है, बस उसी प्रकार सबसे शक्तिशाली जो महाजन पद था वह था मगध। ठीक, कौन था? मगध, मगध महाजन पद। अभी इसका एरिया जो है बिहार और झारखंड के एरिया में पड़ता है मगध। उसके बाद हमारा आता है कि राजगृह, राजगृह एक स्थान है जो कि मगध की राजधानी थी। प्राचीन काल में मगध की राजधानी हुआ करती थी राजगृह। इसका वर्तमान नाम क्या है? तो इसका वर्तमान नाम राजगीर है, जो कि बिहार में पड़ता है। आपको मालूम होना चाहिए कि यहाँ पे हाल फिलहाल में एक जो है पुल बना है और वो पूरा पूरा शीशे का पुल है। तो आपको मौका मिले तो घूमने जा करके देखा कीजिए किस प्रकार का पुल है, ठीक ना। सेवन नंबर क्वेश्चन क्या है कि पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र भी किसकी राजधानी थी? मगध की। मगध की राजधानी थी पाटलिपुत्र, ठीक। तो इसका वर्तमान नाम क्या है? तो पाटलिपुत्र का नाम पटना कर दिया गया है, जो कि बिहार की राजधानी है, ठीक, इसे भी आप जानते हैं। उसके बाद एट नंबर क्वेश्चन क्या है, उत्तर वैदिक काल में लोगों की प्रमुख पेशा क्या था? तब उत्तर वैदिक काल हुआ, सबसे पहले तो वैदिक काल हुआ था 1500 ईस्वी पूर्व में शुरू, उसके 500 साल बाद यानी कि 1000 ईस्वी पूर्व में उत्तर वैदिक काल शुरू हुआ, ठीक। तो उत्तर वैदिक काल के समय लोग जो थे प्रमुख रूप से कृषि क्या करते थे, खेती क्या करते थे, जबकि वैदिक काल के लोग पशुपालन क्या करते थे, ठीक ना। उसके बाद हमारा नाइन नंबर क्वेश्चन आता है, नौवां, कि अश्वमेघ यज्ञ, राजसूय यज्ञ तथा वाजपेयी। हम बोल रहे थे ना कि तीन प्रकार के यज्ञ होते हैं, पहला होता है अश्वमेघ, दूसरा होता है राजसूय और तीसरा होता है वाजपेयी, ठीक। इसमें से सबसे शक्तिशाली यज्ञ किसे माना जाता था या सबसे महत्वपूर्ण यज्ञ? तो अश्वमेघ यज्ञ को सबसे शक्तिशाली यज्ञ माना जाता था, ठीक। अगला क्वेश्चन क्या है कि प्राचीन समय में राजा का अभिषेक, राज्य अभिषेक, ठीक है ना, प्राचीन समय में राजा का राज्य अभिषेक किस यज्ञ के द्वारा संपन्न किया जाता था? तो राजसूय यज्ञ के द्वारा राजा का राज्य अभिषेक संपन्न किया जाता था। अब देखिए यहाँ पे राज्य अभिषेक क्या होता है, इसके बारे में थोड़ा जान लीजिए। जिस प्रकार अभी राष्ट्रपति शपथ ग्रहण करते हैं ना, राष्ट्रपति किसी को नहीं मैं ईश्वर की शपथ लेकर बोलता हूँ कि मैं भारत के संविधान की सच्ची पूर्वक या फिर जो भी बोलते हैं इस प्रकार के, उससे ही जो क्या बोलते हैं, उसे ही बोला जाता है राज्य अभिषेक, ठीक। उसी प्रकार का एक राज्य अभिषेक हुआ करता था कि हम अपने राज्य के प्रति राजा बोलता था कि अपनी जनता का सेवा करेंगे, इस प्रकार की चीजें बोला करते थे। अगला क्वेश्चन क्या है, इलेवन नंबर, कि प्राचीन समय में उत्तर भारत में कितने महाजनपद थे? तो सोलह, इसमें तो हम लोग एक लिख लिए। अगला क्वेश्चन क्या है कि वज्जी राज्य कुल कितने कुलों में संघ था? वज्जी राज्य जो था कुल कितने कुलों का संघ था? तो वज्जी राज्य कुल आठ कुलों का संघ था, ठीक। इसमें कुल छोटे छोटे आठ कुल मिले थे और एक मिलकर बना था वज्जी। वज्जी एक महाजनपद था जो कि आठ छोटे छोटे कुलों से मिलकर बना था, ठीक। और ये वज्जी जो था स्वतंत्र था, स्वतंत्र, इसमें किसी प्रकार की कोई राजा नहीं हक करता था, बल्कि यहाँ की जो शासन व्यवस्था थी वो लोगों के एक समूह चलाया करता था, ठीक।
वज्जी राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो वज्जी की राजधानी थी वैशाली। वैशाली अभी बिहार में है। उसके बाद हमारा आता है चौदह नंबर क्वेश्चन, सिकंदर कहाँ का राजा था? तो सिकंदर जो कि विश्व विजय के लिए निकला था और भारत भी आया था, भारत में ब्यास नदी के किनारे में आकर यह वापस घूम गया, क्योंकि इसकी सेना जो है हार मान चुकी थी ब्यास नदी के किनारे। और सिकंदर कहाँ का राजा था? मैसेडोनिया का, ठीक। सिकंदर, सिकंदर को लेकर काफी गाना भी निकली है, काफी सारे सॉन्ग्स निकले हैं। अश्वमेध यज्ञ का आयोजन किस लिए किया जाता था? तो अश्वमेध यज्ञ जो है राजा प्रमुख रूप से अपने राज्य का विस्तार, अपने राज्य का क्षेत्रफल, मतलब दूसरे राज्यों को जीतने के लिए अश्वमेध यज्ञ क्या करते थे राजा, ठीक। पुरु और भारत, पुरु और भारत को मिलाकर कौन सा जनपद बना? तो वह जनपद बना था कुरु, ठीक। पुरु और भारत जनपद को मिलाकर एक राज्य, मतलब एक जनपद बना, उसका नाम दिया गया कुरु। उसके बाद हमारा सत्रह नंबर क्वेश्चन आता है कि मानव जीवन के चार आश्रम। देखिए मानव जीवन के चार आश्रम होते हैं, ठीक। चार आश्रम कौन कौन से होते हैं? पहला होता है आश्रम ब्रह्मचर्य, दूसरा होता है गृहस्थ, तीसरा होता है वानप्रस्थ और चौथा होता है संन्यासी, ठीक। ये सब जो हमें पता चलता है वह किस शास्त्र से पता चलता है? तो वह शास्त्र है जाबालोपनिषद। एक शास्त्र, एक किताब है, एक पुस्तक है प्राचीन इतिहास की, उसे ही जाबालोपनिषद है, इसी में ये सारी चीजें लिखी हुई हैं, ठीक। अगला हमारा यहाँ पे थोड़ा सा बड़े-बड़े क्वेश्चन आते हैं, एक दो लाइन में आपको उसका उत्तर लिखना है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखिए, जनपदों के किसानों को कितना कर देना पड़ता था? यानी कि जब प्राचीन काल में जनपद के यानी कि राज्य के जो लोग हुआ करते थे, किसान लोग, उन्हें कितना टैक्स देना पड़ता था अपने राजा को? तो अपने राजा को अपनी उपज का कुल एक बट्टा छठवां भाग, यानी कि अपनी उपज जितने भी कमाए उसको छह भागों में बांट दीजिए और एक भाग जो है आपको राजा को देना पड़ेगा, ठीक। इसका सीधा सीधा मतलब है, एकदम ठेठ भाषा में समझाने के लिए मैं आपको प्रयास करूंगा। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि मगध किन दो नदियों के किनारे बसा था? तो ये जो मगध एरिया था, मगध का राज्य, वह दो नदियों के किनारे बसा था। पहला था गंगा नदी और दूसरा था सोन नदी, जिसके कारण मगध की भूमि जो थी उपजाऊ हो गई थी, ठीक। अभी हम इसमें डिटेल में बात करेंगे। जनपद का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो जनपद का मतलब होता है लोगों का बसने का स्थान, लोग जहाँ पे बसते हैं उसे जनपद कहा जाता है, ठीक। अगला हमारा क्या है कि मगध साम्राज्य का अंतिम शासक, शासक मतलब राजा, ठीक। मगध साम्राज्य का अंतिम राजा कौन था? तो महापनंद था, महापद्मनंद, ठीक, महापद्मनंद, जिसकी हत्या चाणक्य की सहायता से चंद्रगुप्त मौर्य ने किया, ठीक, और मौर्य वंश की स्थापना की। इसलिए हमारा तेईसवां क्वेश्चन बनता है कि मौर्य वंश की स्थापना किसने की? चंद्रगुप्त मौर्य ने, यह महापनंद को मारकर, ठीक।
उसके बाद हमारा चौबीसवां क्वेश्चन आता है कि तीन प्रकार के यज्ञों के नाम बताएँ। देखिए, प्राचीन काल में तीन प्रकार के यज्ञ हुआ करते थे। अश्वमेघ जो कि सबसे शक्तिशाली यज्ञ था, उसके बाद राजसूय यज्ञ जो कि इससे थोड़ा नीचे क्वालिटी का आता था, और वाजपेयी यज्ञ यह एक आम यज्ञ हुआ करता था। ठीक, तो ये तीन प्रकार के यज्ञ प्राचीन काल में हुआ करते थे, जिसमें सबसे शक्तिशाली यज्ञ अश्वमेघ यज्ञ होता था। ठीक, अब देखिए हमारा यहाँ पे थोड़े बड़े बड़े लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन आते हैं, जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन आता है उत्तर वैदिक काल, यानी कि आज से मतलब एक हज़ार ईस्वी पूर्व के समय, आज से लगभग तीन हज़ार साल पहले, ठीक, एक हज़ार ईस्वी पूर्व उत्तर वैदिक काल मतलब। तो उत्तर वैदिक काल के राजा अश्वमेघ यज्ञ क्या करते थे? अश्वमेघ यज्ञ राजा क्यों क्या करते थे? तो इसका यहाँ पे उत्तर जानिए। देखिए, उत्तर वैदिक काल में राजा अश्वमेघ यज्ञ क्या करते थे, जिसके कारण था, प्रमुख कारण था, सबसे ठोस कारण बताएँ तो यह था कि वे अपने राज्य का विस्तार चाहते थे। जितना राज्य है उसका उससे बड़ा राज्य बने, यानी कि दूसरे के राज्य को भी हक ले, ठीक ना, हक से ले लें। और वे किस प्रकार करते थे, तो यहाँ पे मैं आपको एक कहानी के माध्यम से इसे सुनाना चाहूँगा। मान लीजिए कोई राजा है, ठीक, कोई राजा है और वो क्या चाहता है कि हम जो है एक घोड़ा छोड़ रहे हैं, अश्वमेघ यज्ञ में एक घोड़ा छोड़ा जाता है, ठीक, एक घोड़ा होता है वह छोड़ दिया जाता है, उसको दौड़ते दौड़ते घोड़ा जहाँ तक जाता है उसके पीछे पीछे राज्य के कर्मचारी और सैनिक पीछे पीछे जाते हैं, सैनिक की एक टुकड़ी जाती है, फौज जाती है उसके पीछे पीछे घोड़े को। और उसके क्या बाद क्या होता है कि सैनिक की एक टुकड़ी जाती है उसके पीछे पीछे, उसके बाद जो है जी डिस्टर्ब मत कीजिए, देखिए डिस्टर्ब करने आ जाता है मेरा भाई, ठीक ना। तो ये जो राजा होता था उसके पीछे पीछे एक सैनिक की टुकड़ी जाती थी राजा के घोड़े के पीछे पीछे, और वह मान लीजिए घोड़ा दूसरे के राज्य में एंटर कर गया, ठीक, दूसरे के राज्य में घुस गया। तब अगर उस घोड़े को, उस घोड़े को उस राज्य के राजा ने पकड़ लिया, ठीक ना, पकड़ लिया, और तब वह जो घोड़ा छोड़ा गया था उस राज्य के राजा के साथ उसका युद्ध करना पड़ता था। अगर युद्ध नहीं करेगा तो उस घोड़े को जाना देना पड़ेगा, और यह मान लिया जाएगा कि यह राजा जो अश्वमेघ यज्ञ का घोड़ा छोड़ा है उससे शक्तिशाली है, और वह राज्य उसके अधीन आ जाएगा, ठीक ना, उसके अधीन आ जाएगा, यानी कि वह उससे कमजोर राज्य माना जाएगा। और तब जब अश्वमेघ यज्ञ होगा, घोड़ा एक चक्कर लगा के जब वापस आएगा अपने राज्य में, तब यज्ञ के समय उसे अपने आभूषणों के साथ उस यज्ञ में जाना होगा और उस राज्य को, राजा को अपने आभूषण देने होंगे, ठीक, उपहार देने होंगे। यह एक मान्यता थी। और अगर कोई घोड़े को पकड़ने की चेष्टा करता है, मान लीजिए घोड़े को रोक लिया मैंने, तो मुझे उस जो घोड़ा छोड़ा है जो राजा, उस राजा के साथ मुझे युद्ध करना पड़ेगा, ठीक। अगर युद्ध को हरा देंगे हम तो हम उसके राज्य को भी अपने अधीन कर लेंगे, और नहीं तो मुझे घोड़ा छोड़ना पड़ेगा। यही होता है अश्वमेघ यज्ञ। दरअसल अश्व मतलब होता है घोड़ा, अश्व पर्यायवाची शब्द है घोड़े का, ठीक ना। और अश्वमेघ यज्ञ होता है यह पूरा का पूरा कहानी, ठीक।
तो उसके बाद हम देखते हैं छब्बीस नंबर क्वेश्चन कि महाजन पदों के राजाओं ने अपनी सीमाओं पर किलों का निर्माण करवाया। देखिए, महाजन पदों के राजा यानी कि अपने राज्यों के राजाओं ने किले का निर्माण करवाया। किले का मतलब होता है दीवार, जो आप दीवार देख रहे हैं ना पीछे में, बस उसी प्रकार के मोटे मोटे दीवार। तो महाजन पदों के राजाओं ने किलों का निर्माण करवाया। क्यों करवाया? किले का निर्माण वे इसलिए करवाएँ ताकि इसका मुख्य कारण था कोई दूसरा राजा हम पर अटैक ना कर पाए, कोई दूसरा राजा हमारे राज्य पे अधीन ना कर पाए, ठीक, जिसके कारण वे किलों का निर्माण कर पाए, करवाएँ, ताकि हम सुरक्षित रह सकें और मेरी जनता सुरक्षित रह सके, ताकि कोई दूसरा राजा हम पे अटैक ना कर सके, ठीक, कोई आक्रमण ना कर सके, इसलिए किलों का निर्माण करवाया, यानी कि दीवारों का निर्माण करवाते थे अपने राज्यों के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन क्या है, सत्ताईस नंबर, वज्जी महाजन पद अन्य महाजन पदों से किस प्रकार अलग था? तो देखिए, पहले हम बता दें कि वज्जी महाजन पद तो था, वज्जी, वज्जी मतलब एक महाजन पद, मतलब वज्जी एक राज्य, ठीक। वज्जी महाजन पद एक स्वतंत्र राज्य था, यानी कि स्वतंत्र महाजन पद था, उसका कोई भी राजा नहीं हुआ करता था। जबकि अन्य महाजन पदों में अधिकांश में राजा उसका मुख्य हेड हुआ करता था, जबकि वज्जी का हेड कोई राजा नहीं बल्कि एक व्यक्तियों का समूह हुआ करता था, ठीक, उस व्यक्तियों का समूह हुआ करता था जिसमें योग्य योग्य व्यक्ति होते थे। क्या होते थे उसके? पहला क्वेश्चन क्या हो गया कि वज्जी एक स्वतंत्र था, जबकि अन्य महाजनपद जो थे वे क्या थे? अन्य महाजनपद हमारे सभी के सभी क्या थे? वे राजा के अधीन थे। दूसरा हमारा क्या आता है, वज्जी के लोग किसी भी समस्या को मिलजुल कर समाधान करते थे, ठीक ना, सभी कोई आपस में मिलजुल लिए, मीटिंग कर लिए, उसके बाद फैसला लेते थे। लेकिन अन्य महाजन पदों में क्या होता था कि राजा फैसला देता था, चाहे वो सही हो चाहे गलत, आपको मानना पड़ेगा, आप जनता है तो आपको मानना पड़ेगा, यह राजतंत्र का नियम है, ठीक। अन्य जनपद में राजतंत्र की आज्ञा का पालन क्या करते थे, लेकिन वज्जी महासंघ में बहुमत का समर्थन था, यानी मीटिंग हुआ, जो सबसे ज्यादा लोगों ने फैसला किया, जो सबसे ज्यादा लोगों ने कहा, उसी को माना जाता था, ठीक। यह था वज्जी का नियम। उसके बाद देखिए, वज्जी जो राज्य का संगठन था, यानी कि पोस्टें थी बड़ी बड़ी, एक संघ बनाया करते थे जिसमें से बहुत सारी पोस्टें हुआ करती थी, ठीक ना। तो उस संगठन में जो पोस्टें मिलती थी, यानी कि पद मिलते थे, वह उनकी योग्यता के अनुसार मिलते थे कि आप इस पद के योग्य हैं इसलिए आपको यह पद मिलेगा। लेकिन अन्य महाजन पदों में क्या होता था कि राजा का बेटा ही राजा बनेगा, चाहे वह उसके लायक हो या ना हो, वह बनेगा राजा, जिसके कारण जो है अन्य राजतंत्र वज्जी के मुकाबले बहुत कमजोर थे और वज्जी के जो लोग थे आपस में एकता का, भाईचारा का, प्रेम का बंधन रखते थे, जबकि अन्य राज्यों में इस प्रकार का बंधन नहीं होता था, ठीक। तो यह थी वज्जी की खासियत, वज्जी महाजनपद मतलब वज्जी राज्य, ठीक।
अगला क्वेश्चन क्या है? अट्ठाईस नंबर, उत्तर वैदिक काल में कृषि का महत्व क्यों बढ़ गया? तो देखिए, उत्तर वैदिक काल जब आया, वैदिक काल शुरू हुआ था पंद्रह सौ ईस्वी पूर्व में और हमारा उत्तर वैदिक काल शुरू हुआ एक हज़ार ईस्वी पूर्व में, ठीक। उत्तर वैदिक काल कब शुरू हुआ? एक हज़ार ईस्वी पूर्व में। तो देखिए, जैस जब वैदिक काल में तो पशुपालन को सब लोगों ने अपनी आजीविका का साधन बनाया, लेकिन जैसे ही हमारा उत्तर वैदिक काल शुरू होता है लगभग 500 साल बाद, लोगों ने कृषि को अपना प्रमुख पेशा बना लिया, ठीक। क्यों? इसका प्रमुख कारण था लोहे की खोज। क्या थी? लोहे की खोज। जब लोगों लोगों ने लोहे की खोज कर ली, तब जो हल बनाया जाता था वह लकड़ी का बनाया जाता था, लेकिन लोहे की खोज के कारण वह जो हल का फाल होता है, अगर आप गाँव से होंगे तो हल देखे होंगे, हल का फाल लोहे का बनाया जाने लगा, जिससे कि कठोर से कठोर जमीन को भी जोतने में सक्षम मिल गई, ठीक ना। इससे जब बड़े बड़े जमीनों को भी, कठोर से कठोर जमीनों को भी जोता जाने लगा और इससे अब सिंचाई की भी सुविधा आसान हो गई, ठीक ना। लोहे के औजार बनने लगे और लोगों ने खेती करना शुरू कर दिया, जिससे पैदावार एकदम बेतहाशा बढ़ गया, एकदम काफी इजाफा हो गया। तब लोगों ने मुख्य रूप से इन फसलों का उगाना शुरू कर दिया। इन ये फसल कौन से थे? धान था, गेहूँ था, जौ था, चना था, सरसों, तिल और ये सारी वस्तुएँ थी, ठीक, जो कि लोगों ने उपजाना शुरू कर दिया, जिसके कारण प्रमुख कारण था लोहे का उपयोग। लोहे के उपयोग के कारण लोगों ने कठोर से कठोर जमीन को जोतना शुरू किया और जब जुताई हो गई अच्छे से, तब अच्छा से सिंचाई के लिए भी साधन मिल गया, क्योंकि लोहे के औजार मिल गए जिससे पानी को ले जाने में आसानी हुआ करता था, ठीक ना। तो प्रमुख कारण था लोहे की खोज। अगला हमारा उनतीस नंबर क्वेश्चन क्या है कि मगध महाजन पद अन्य महाजन पदों से क्या था? शक्तिशाली था। क्यों था भाई? क्यों मगध शक्तिशाली है? नहीं जानेंगे, देखिए जानिए। मगध शक्तिशाली था, चार मामलों में मगध शक्तिशाली था, क्योंकि मगध एक राजतंत्र भी था फिर भी शक्तिशाली था। क्यों? क्योंकि इसके पास प्राकृतिक देन थी। चार चीजें प्राकृतिक देन थी, तीन चीजें प्राकृतिक। अब सुनिए क्या क्या थी। पहला, मगध का जो एरिया था वह गंगा और सोन नदी के किनारे बसा हुआ था। मगध का एरिया गंगा और सोन नदी के किनारे बसा था, और जो भी स्थान किसी भी नदी के किनारे बसा होगा ना, तो सिंपल सी बात है कि नदी के किनारे बसा है यानी कि उसका जो एरिया है पूरा का पूरा उपजाऊ हो जाएगा, जमीन उपजाऊ होगी। और जब जमीन उपजाऊ हो जाएगी तब वहाँ पे फसल अच्छी होगी, खेती अच्छी होगी, खेती के लिए आपके सिंचाई के लिए पानी मिलेंगे, इससे खेती अच्छी होगी। जब खेती अच्छी होगी तो सिंपल सी बात है कि पैदावार अच्छा होगा, फसल का पैदावार अच्छा होगी, ठीक है ना, फसल ज़्यादा होगा। जब फसल ज़्यादा होगा तब वहाँ के लोगों ने, वहाँ के राजाओं ने वहाँ के जनता से ज़्यादा मात्रा में टैक्स लेने शुरू कर दिए। टैक्स यानी कि कर, ठीक ना, कर ज़्यादा मात्रा में वसूली शुरू किए। तब वहाँ के जब राजा ज़्यादा मात्रा में कर लेगी तब राजा के राजकोष में धन का जमा जो होगा वह ज़्यादा मात्रा में होगा, ठीक, तो ज़्यादा मात्रा में धन का जमा होने लगा राजकोष में। तो सबसे बड़ा कारण था कि मगध जो था गंगा और सोन नदी के किनारे था, ये पहला बड़ा कारण है, ठीक। दूसरा बड़ा कारण क्या था कि देखिए ये जो मगध का एरिया है ना, यहाँ के कुछ ऐसे जंगल पाए गए जहाँ पे बहुत इमारती महंगी महंगी लकड़ियाँ मिलती थी और यहाँ पे हाथी जो विशालकाय पशु थे वे भी पाए जाते थे। और ये इन पशुओं को क्या किया जाता था कि ट्रेनिंग देकर इन्हें हाथी सेना, हाथ गज सेना यानी हाथी सेना के रूप में प्रयोग करते थे। युद्ध में ये हाथी सेना के रूप में प्रयोग करते थे और इन हाथियों को और पशुओं को बेचा भी करते थे, जिनसे इन्हें काफी मात्रा में धन की प्राप्ति हो जाती थी। ये दो चीजें हो गई। पहला था क्या, गंगा और सोन नदी के किनारे बसा है। दूसरा, इनके पास ऐसे जंगल थे जहाँ पे इमारती लकड़ियां मिलती थी और हाथी थे। अब तीसरा कारण क्या है? तीसरा कारण है हमारा यहाँ पे लोह अयस्क, जा मतलब मगध का जो एरिया था यह झारखंड और बिहार का एरिया था, तो झारखंड का एक एरिया आता है छोटा नागपुर। छोटा नागपुर में लोह अयस्क खान की भंडार थी, ठीक, लोह अयस्क खनिज की भंडार थी, जिसके कारण लोहा का जो उत्पादन हुआ यह काफी मात्रा में हुआ और यह भारत के अन्य महाजनपदों में यानी कि भारत के अन्य राज्यों में यह देना, लोहा देना शुरू कर दिया, जिसके कारण यहाँ के जो है व्यापार में काफी ज्यादा मुनाफा हुआ और यहाँ पे धन काफी मात्रा में हुई, ठीक। तो चौथा कारण क्या है, व्यापार। चार कारण फिर से मैं बता दूं, चार कारण कौन से। पहला, नदी के किनारे बसा था। दूसरा, यहाँ पे ये जंगलों के किनारे बसे थे, इनके पास प्रचुर मात्रा में जंगल था। तीसरा, यहाँ पे लो अयस्क की खदानें थी। और चौथा हमारा कारण बनता है ये व्यापार में काफी उन्नत थे, ठीक ना। तो ये चार कारण थे मगध के विशेष रूप से बड़े होने में, ठीक, शक्तिशाली होने में। तो आई होप कि सारा का सारा आपको चैप्टर उत्तर वैदिक काल के बारे में जितने भी जानकारी थी उससे ज़्यादा आप जानकारी हो गई होगी। और अगर किसी भी चीज़ में कोई भी ऐसा दोस्त हो जो इस प्रकार की तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज़ उन तक वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। पढ़िए और अपने हक के लिए लड़िए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद।